मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को पत्र लिखकर छत्तिसगर से गुजरने वाली यात्री गाडियों के अनियमित परिचालन से राज्य के लाखों नागरिकों को हो रही समस्याओं से अवगत कराया है मुख्यमंत्री भगेल ने पत्र में लिखा है कि रेलवे द्वारा बिना किसी पूर्व सूचना के कभी भी बड़ी संख्या में यात्री ट्रेनों को निरस्त करने की सूचना जारी कर दी जाती है निरस्त ट्रेने कब तक निरस्त रहेंगी इसकी भी जानकारी यात्रियों को यातरी ट्रेनों की निरस्ति के अलावा ट्रेनों के अत्यधिक विलंब से चलने से भी रेल यातरियों को काफी प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मक्यमंत्री ने कहा कि मेरे द्वारा पूर्व में रेल मंत्री जी को भी अनेक अफसरों पर यात्री ट्रेनों के सुचारू परिचालन हितू ध्याना करशित करने के लिए पत्र लिखा गया है किन्तु उससे स्थिती में कोई सुधार परिलक्षित नहीं हो रहा है। मक्यमंत्री बखेली प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी को अपने पत्र के माध्यम से कहा कि ट्रेनों के इस तरह से असमानने संचादन से चात्रों, तीर्थ यात्रियों, मरीजों, रोजगार के लिए राज्य में आने वाली व्यक्तियों, व्यविसाईयों, श्रॉमिकों अक्रोश्वे आप्त है तथा जिससे सरकार और रेल्वे की विश्वसने इतापर प्रश्ण चिनल लगने लगे हैं। मंत्राले को राज्य की यात्री ट्रेनों के पूर्ववत सुचारू परिचालन सुनिश्चित करने के निर्देश देने का कश्च करें ताकि राज्यवासियों को हो रही समस्याओं का अंध हो सके तथा उनके आक्रोश को शांत किया जा सके।